बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं सभी का स्वागत करती हूँ और आज हम लोग एक नया पाठ पढ़ने जा रहे हैं, अष्टमा पाठ है, जिसका नाम है सूक्ति स्तबका। और इससे पहले हम लोगों ने एक बहुत अच्छी कहानी पढ़ी थी संस्कृत में, बकस्य प्रतिकारः, बगुले का बदला। तो आज हम लोग सभी प्रश्नोत्तर पूरा कर चुके हैं इससे पहले के पाठ का, बकस्य प्रतिकारः का। तो आज हम लोग नया पाठ शुरू करने जा रहे हैं और जिसका नाम है सूक्ति स्तबका। सूक्ति कहते हैं अच्छे वचन को, अच्छे विचार को, अच्छे वचन को, जिसको कि इंग्लिश में हम लोग थॉट कहते हैं, यानी कि अच्छे विचार। और स्तबका कहते हैं गुलदस्ते को। तो सूक्तियों का जो गुच्छा होता है, गुलदस्ता, तो सूक्ति जो है ये इस पाठ का सूक्ति स्तब का नाम रखा गया है। तो सभी बच्चे अपने संस्कृत की रुचिरा प्रथमो भागा निकाल लेंगे और उसमें निकालेंगे पाठ आठ सूक्ति स्तब का। और इसमें सबसे पहले हम लोग श्लोक का उच्चारण करेंगे, उसमें आए कठिन शब्दों को जानेंगे और फिर श्लोक के भाव को जानते हुए कहने का भाव क्या है और उसकी व्याख्या की जाएगी। तो सभी तैयार हो जाएं और शुरू करते हैं हम लोग सूक्ति स्तब का। तो यहाँ पे सबसे पहला श्लोक दिया गया है जो परिश्रम पर आधारित है और परिश्रम जो है मनुष्य की सफलता का सबसे बड़ा साधन है। अगर हम परिश्रम नहीं करेंगे तो हम अपने कार्य में सफल नहीं हो सकते। तो इसमें लिखा है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथैः, न हि सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा। तो यहाँ पर पहले वाक्य में लिखा गया है कि उद्यमेन, उद्यमेन का अर्थ होता है परिश्रम से, मेहनत से, परिश्रम से, मेहनत से। सिद्ध्यन्ति, सिद्ध्यन्ति मतलब यहाँ पर है पूरे होते हैं, यानी कि सिद्ध होते हैं। सिद्ध होने का अर्थ होता है पूरा होना, यानी कि पूर्ण होना। कार्याणि, कार्याणि मतलब कार्य, जो कार्य हम लोग करते हैं, कार्याणि, कार्याणि का अर्थ है कार्य। उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति, परिश्रम से ही पूरे होते हैं। कार्याणि न मनोरथै, न मनोरथै का अर्थ है मन में सोचने से नहीं, मनोरथै है केवल मन में अगर हम सोचें और उसके बारे में हम उस कार्य को बिल्कुल ही ना करें और ये भी ना सोचें कि उसे किस तरह से करना है और वो कार्य कभी भी पूरा नहीं हो सकता। तो उसके लिए हमें परिश्रम से कार्य को करना चाहिए, तभी वो कार्य सिद्ध होता है, अर्थात सफल होता है, पूरा होता है। तो पहली पंक्ति में ये कहा गया है कि परिश्रम से ही हमें सफलता मिलती है, हमारे कार्य पूरे होते हैं। तो उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथैः। केवल मनोरथैः का अर्थ है मन में, मन में सोचने से नहीं, मनोरथैः मन में केवल रखने से नहीं, सोचना या मन में खाली रखना कि हमें ये कार्य करना है और ये करना है, बस खाली सोच के पड़े रहना, मन में सोचने से। और न अगर हम लगा देंगे यहाँ पे तो न मनोरथई, जैसा कि यहाँ पर आया है न मनोरथई, केवल मन में सोचने से, न मतलब नहीं। तो यहाँ हम लोग इसका अर्थ करेंगे न मतलब नहीं, सोचने से नहीं। अब हम लोग दूसरी पंक्ति पर आते हैं इसके, जिसमें लिखा है कि नहीं सुप्तस्य सिंहस्य, नहीं क्योंकि सुप्तस्य, सुप्तस्य का अर्थ है सोए हुए, सुप्तस्य सोए हुए, सोए हुए, सुप्तस्य मतलब सोए हुए, सिंहस्य सिंह के, प्रविशंति, प्रविशंति मतलब प्रवेश करता है, प्रविशंति प्रवेश करना, प्रवेश करना। और इसे हम लोग वाक्य के अनुसार इसका प्रयोग करेंगे, इसका अर्थ बनाएंगे कि न ही सुप्तस्य सिंहस्य, न ही सोए हुए शेर के, प्रविशंति प्रवेश करते हैं, मुखे मृगा प्रवेश करते हैं, हम लोग वाक्य के अनुसार यहाँ पर कर देते हैं। प्रविशंति प्रवेश करते हैं, कहाँ प्रवेश करते हैं? मुखे मृगा सिंहस्य सोए हुए, सुप्तस्य का अर्थ है सोए हुए, सिंहस्य मतलब शेर के, मुखे, मुखे का अर्थ है मुख में, इस प्रकार मुखे का अर्थ है मुख में। तो कहने का मतलब यह है कि सोए हुए मुख में, सोए हुए शेर के मुख में मृगाह, मृगाह मतलब हिरन, यहाँ पे मृगाह शब्द आया है, मृगाह का अर्थ है हिरन।
हिरण यहाँ पे न न प्रविशंति न प्रविशंति मतलब न, यहाँ पे अगर न लगा देंगे तो प्रविशंति का अर्थ यहाँ पे है प्रवेश करते हैं और न लगा देने पर नहीं प्रवेश करते हैं। और मुखे मतलब मुख में और मृगाह मतलब हिरण। तो सोए हुए शेर के मुख में शेर कितना भी बलशाली हो, शक्तिशाली हो, लेकिन अगर वो सोया रहेगा, अपने शिकार को खोजने के लिए नहीं जाएगा, परिश्रम नहीं करेगा, तो वो भूखा ही रह जाएगा। वो अगर सोता ही रह गया तो उसके मुख में हिरण या कोई भी जानवर खुद से आके प्रवेश नहीं करेंगे कि लो मैं आ गया हूँ, मुझे खा लो, अपना पेट भर लो। तो इस तरह से नहीं होता है। तो उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथै, केवल परिश्रम से ही कार्य सफल होता है, केवल मन में सोचने से नहीं। मनोरथै मतलब मन में सोचने से। और <clears throat> अब हम लोग यहाँ पे दूसरा श्लोक पढ़ेंगे जिसमें कहा गया है कि पुस्तके पठितः पाठः, पुस्तक में पठितः पाठः, पढ़ा गया पाठ, यानी कि जो पाठ यानी कि जो शिक्षा हमें पुस्तक से मिलती है। जीवने नैव पठिता का अर्थ है पढ़ा गया। यहाँ पे एक पद, पद आया है पठितः, और पठिता का अर्थ है पढ़ा गया। तो यहाँ पढ़ा गया पाठ, पाठ शब्द सभी लोग जानते हैं। पुस्तके यानी पुस्तक में, पठितः पाठ पढ़े गए पाठ को, जीवने नैव साधितः, जीवने मतलब जीवन में, यहाँ पे जीवने का अर्थ है, जीवने का अर्थ है जीवन में, यानी कि अगर हम पढ़े हुए पाठ को अपने जीवन में जो हमने शिक्षा प्राप्त की है, जो हमने सीखा है अच्छी चीज़ें, तो उनको अगर हम जीवने जीवन में, नैव मतलब नहीं, साधितः उपयोग में लाया गया। साधिता का अर्थ है उपयोग में और नैव मतलब नहीं। तो यहाँ पे नैव साधिता हम लोग एक साथ इसका अर्थ करेंगे ताकि इस श्लोक का अर्थ अच्छे से हम लोग को समझ में आ जाए। तो इसमें हम लोग सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे नैव, नैव का मतलब होता है नहीं, और नैव में दो शब्द है। यहाँ पे न एव, न एव है, ये दोनों न और एव मिलकर बन गया है नैव।
और नैव का अर्थ होता है नहीं, नैव का अर्थ है नहीं। तो इस तरह से नहीं और साधिता यानी कि उसे उपयोग में नहीं लाया गया। तो ये सभी हम लोग एक साथ लिखेंगे, इसको हम लोग फिर से लिखते हैं। नैव साधिता, नैव साधिता। तो यहाँ पे सबसे पहले नैव को हम लोग देखेंगे, न प्लस एव यानी कि नैव, और इसका अर्थ है नहीं। तो नैव साधिता मतलब उपयोग में नहीं लाया गया, उपयोग में, उपयोग में नहीं लाया गया। अगर पढ़े हुए पाठ को हम उपयोग में नहीं लाएंगे, केवल हम पढ़कर छोड़ देंगे, उसे हम अपने जीवन में प्रयोग नहीं करेंगे, अपने जीवन में उसे नहीं अपनाएंगे। कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि हमने जो पुस्तक से पाठ पढ़कर जो सीखा है, जो नैतिकता सीखी है, जो अच्छे व्यवहार सीखे हैं, जो हम लोग अच्छी बातें सीखे हैं, उनको अगर पुस्तकें यानी पुस्तक में पठिता पाठा, पढ़े गए पाठ को जीवने नैव साधिता, जीवने मतलब जीवन में, नैव साधिता मतलब उपयोग में नहीं लाया गया, उसका हम लोगों ने लाभ नहीं लिया, उसको हमने अपनाया नहीं। जैसे बोला जाता है कि सदा सत्यम वदेत, हमेशा सत्य बोलना चाहिए, तो ये हमें अपने जीवन में इसे अपनाना है, हमें कभी झूठ नहीं बोलना है। तो इसीलिए हमें ये पढ़ाया जाता है कि सदा सत्यम वदेत, हमेशा सच बोलो। तो इसी तरह से यहाँ पे ये कहा गया है कि जो सीख हम लोग को मिलती है पुस्तक से, पुस्तक को पढ़ने से, पढ़े गए पाठ से, उसको जो है अगर जीवन में उपयोग में नहीं लाया गया, किम भवेत, क्या होगा, किम भवेत तेन पाठेन जीवने यो न सार्थकः। तो किम भवेत का अर्थ है यहाँ पर उसको पढ़ने से क्या, किम भवेत क्या होगा, अगर हमने उसे पढ़ा और हम अपने उसे अपने जीवन में नहीं अपनाए तो उसे पढ़ने का क्या लाभ है। तेन पाठेन, उस पाठ से, जीवने यो न सार्थकः, पाठेन मतलब पाठ से, यहाँ पे पाठेन शब्द आया है और पाठेन का अर्थ है पाठ से।
जीवने, जीवन में यो न सार्थक, जो पाठ सार्थक नहीं है, अर्थात जो पाठ हमने पढ़ा है वो हमारे जीवन में सार्थक नहीं है, हम उसका उपयोग ही नहीं कर रहे हैं, उसे अपना ही नहीं रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर ये कहा गया है कि उस किम भवेत, क्या होगा उसको अगर हम अपने जीवन में नहीं अपनाएंगे, उसे हम उपयोग में नहीं लाएंगे। तो तेन पाठेन, उस पाठ को जो जीवने, जीवन में यो न सार्थक, जो पाठ सार्थक नहीं है। कहने का मतलब ये है कि यो मतलब जो, न सार्थक, सार्थक नहीं है, हमारे काम का नहीं है, हमने उसे अपनाया ही नहीं है, सीखा ही नहीं है, उसके महत्व को नहीं जाना है। तो ऐसे पढ़े गए पाठ को अगर हम अपने जीवन में नहीं अपनाते हैं तो उससे क्या लाभ। तो उस पढ़े हुए पाठ को जीवन में जो सार्थक नहीं है, ऐसे पढ़े गए पाठ को जो हमारे जीवन में सार्थक नहीं हो रहा है, हम उसे अपना नहीं रहे हैं, तो ये बेकार है, व्यर्थ है। और अब हम लोग तीसरा पढ़ेंगे यहाँ पर कि प्रिय वाक्य प्रदानेन। प्रिय वाक्य प्रदानेन का अर्थ है प्रिय वाक्य देने से, बोलने से। वाक्य तो बोला जाता है, भाषा में हम लोग वाक्य का प्रयोग करते हैं। तो प्रिय वाक्य प्रदानेन, प्रिय वाक्य प्रदान करने से अर्थात बोलने से। सर्वे तुष्यन्ति मानवाः, तुष्यन्ति मतलब यहाँ पर प्रसन्न होते हैं, सर्वे यानी कि सभी, तो यहाँ पे सभी जो है वो प्रसन्न होते हैं, संतुष्ट होते हैं। तो यहाँ पे तुष्यन्ति का अर्थ है प्रसन्न होना, प्रसन्न होना या संतुष्ट होना, ये दोनों ही अर्थ इसका होता है। यहाँ पे प्रसन्न होना या संतुष्ट होना, तो ये इसका तुष्यन्ति का अर्थ है। तो प्रिय वाक्य प्रदानेन, और प्रिय का अर्थ सभी बच्चों को मालूम है, प्रिय यानी कि जो अच्छा लगे, और वाक्य भाषा में वाक्य हम लोग बोलते हैं, प्रदान करना, देना, तो प्रिय वाक्य प्रदान करने से। तो यहाँ पे हम लोग प्रदान क्या, वाक्य कोई वस्तु तो है नहीं कि हम लोग उठाए और दे दिए, उसे हम लोग अपने मुख से बोलते हैं, भाषा में हम लोग उसका प्रयोग करते हैं। तो इस तरह से जब हम प्रिय बोलते हैं, प्रिय बोलने से सर्वे तुष्यन्ति मानवा, सर्वे मतलब सभी, सर्वे का अर्थ है यहाँ पर सभी, सब।
मानवाह मतलब मनुष्य। यहाँ पे मानवाह शब्द बहुवचन का है। मानवः, मानवौ, मानवाह। ये इसका रूप बालक की तरह चलता है, क्योंकि मानवः शब्द भी अकारांत पुल्लिंग है। तो सर्वे तुष्यन्ति मानवा। तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम। तस्मात् तस्मात् मतलब उससे प्रियम ही वक्तव्यम। तो ऐसा प्रिय बोलने में, प्रियम ही वक्तव्यम वक्तव्यम मतलब बोलने में। यहाँ पे वक्तव्यम शब्द आया है और वक्तव्यम का अर्थ है बोलने में, प्रिय वाक्य बोलने में। अगर उससे सभी प्राणी प्रसन्न होते हैं तो ऐसा प्रिय वाक्य बोलने में, वक्तव्यम, ऐसा प्रिय वाक्य बोलने में वचने का दरिद्रता। ऐसा प्रिय वाक्य बोलने में, वचने, वाणी में, ऐसी वाणी बोलने में का दरिद्रता, कैसी दरिद्रता। दरिद्रता कहते हैं जो बहुत कंजूसी करे। तो ऐसे जो है दीनता और कृपणता दिखाना, यानी कि एकदम दीनहीन बने रहना कि हमारे पास कुछ नहीं है। तो जिसके पास धन दौलत नहीं है वो भी तो प्रिय वाक्य बोल सकता है। प्रिय वाक्य बोलने में तो किसी तरह के धन दौलत की ज़रूरत नहीं है। वो तो कोई भी मनुष्य अपने व्यवहार को अच्छा बना सकता है प्रिय बोलकर, अपनी वाणी को अच्छा बनाकर। तो वक्तव्यम यानी बोलने में दरिद्रता, दरिद्रता कहते हैं कृपणता को और कंजूसी को। तो यहाँ पे हम लोग दरिद्रता का अर्थ देखेंगे। दरिद्रता यानी कि कृपणता या दीनता, दीनहीन बने रहना, यानी कि गरीब बने रहना। तो वाक्य बोलने के लिए गरीब या अमीर होना कोई मायने नहीं रखता है। कोई भी इंसान जो है अच्छे वाक्य का प्रयोग कर सकता है। और अब हम लोग यहाँ पर चौथा श्लोक पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें कि लिखा है कि गच्छन पिपीलिको। गच्छन मतलब जाता हुआ, पिपीलिको यानी कि चींटी, याति, याति मतलब जाती है, चलती हुई, चलती हुई यानी कि जो यहाँ से वहाँ चल रही है, ऐसी चलती हुई पिपीलिका यानी चींटी जो है वो जाती हुई, याति मतलब जाती है, योजना नाम शतान्यपि, योजन, योजना नाम सैकड़ों यानी बहुत से, शतानी अपि, शतानी अपि मतलब सौ योजन भी, सैकड़ों योजन की दूरी तक चली जाता है, चला पिपीलिका कहते हैं चीटे को, तो वह सौ वर्षों तक और सौ योजन तक की दूरी तक चला जाता है। अगच्छन और न चलता हुआ, अगच्छन का अर्थ है न चलता हुआ, गच्छन का अर्थ है चलता हुआ। चलते हुए जो कभी-कभी हम लोग देखे होंगे चींटी है और चीता है, ये सब जो है वो धीरे-धीरे बहुत सारा कार्य वो लोग कर लेते हैं और उनके में बहुत एकता भी होती है और वो जो है इसे धीरे-धीरे चलते हुए बहुत सैकड़ों योजन तक चले जाते हैं। तो योजना नाम शतान्यपि, इसका अर्थ है सैकड़ों योजन की दूरी तक चला जाता है। अगच्छन, अगच्छन का अर्थ है न जाते हुए, गच्छन का अर्थ हो गया जाते हुए, जाते हुए, और अगच्छन का अर्थ हो गया न जाते हुए। अगच्छन का अर्थ हो गया न जाते हुए, यानी कि अगर वो चलेगा ही नहीं तो पहुंचेगा कैसे, कहाँ पर, एक ही जगह पर पड़ा रहेगा। तो इसमें जो है ये बताया गया है कि चलता हुआ पिपीलिको, पिपीलिकः याति, चला जाता है, योजना नाम शतानी अपि। शतानी का अर्थ है सौ योजन तक भी, योजना नाम, ये दूरी नापने के लिए शब्द होता है योजन। यहाँ पे हम लोग करेंगे योजना नाम शतान्यपि, यानी कि यहाँ पर सैकड़ों योजन की दूरी तक, सैकड़ों योजन, योजन जो है वो नापने, दूरी नापने का के लिए ये पद होता है, सैकड़ों योजन की, सैकड़ों योजन की दूरी तक भी, गच्छन मतलब चला जाता है, सैकड़ों योजन की दूरी तक भी, गच्छन मतलब जाते हुए, याति, याति मतलब चला जाता है। यहाँ पे हम लोग इसके बाद वाला वो शब्द लिखेंगे जिसमें लिखा है कि अगच्छन वैनतेयो अपि, न जाते हुए वैनतेयो अपि, गरुड़ भी, वैन तेयो अपि, वैनतेयो अपि गरुड़ भी, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे गरुड़ भी वैनतेयो अपि, गरुड़ भी अगच्छन, अगच्छन का अर्थ है न जाते हुए, वैनतेयो अपि गरुड़ भी, यानी कि जिसको बाज कहा जाता है, गिद्ध कहा जाता है, गरुड़ भी पदमेकम न गच्छति, एक पद भी आगे नहीं बढ़ता है, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ता है। तो अगच्छन वैनतेयो अपि, न चलते हुए, गच्छन मतलब चलते हुए, जाते हुए, और अगच्छन मतलब न चलते हुए। अगर कोई चलेगा ही नहीं तो वो एक कदम भी आगे नहीं बढ़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि ची, चीटा जो है वो चलते चलते वो काफ़ी दूर तक, सैकड़ों योजन की दूरी तक चला जाता है। लेकिन जो नहीं चलेगा, न चलते हुए भी, जैसे कि गरुड़, वो पदमेकम न गच्छति, एक पद भी, एक कदम भी, पदमेकम, पदमेकम का अर्थ है एक पद, एक कदम, इसको लिख सकते हैं एक कदम। पद का अर्थ है यहाँ पे कदम, यानी कि एक कदम भी, अगर वो नहीं चलेगा तो एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकता है, और जो चलेगा वो धीरे धीरे चलते हुए बहुत दूर तक पहुँच सकता है। तो अगच्छन यानी कि न जाते हुए, वैनतेयो अपि गरुड़ भी, पदमेकम एक कदम भी, न गच्छति नहीं जाता है, एक कदम न गच्छति, गच्छति मतलब जाता है, न गच्छी गच्छति मतलब नहीं जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर इसका अर्थ हुआ कि अगर हम कार्य करेंगे ही नहीं, केवल बैठे रहेंगे, तो हम एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकते। अगर हमें कहीं पहुँचना है तो वहाँ पर हमें चलते रहना होगा, और जो लोग लगातार चलते रहते हैं वही जो है मंजिल तक पहुँचते हैं, अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। और जो चलेंगे ही नहीं, केवल सोच के बैठे रहेंगे, तो वो एक कदम भी नहीं जाता है। और चलते चलते चींटी चीटा जो है वो योजन तक, बहुत दूर तक चले जाते हैं। तो ये इस पाठ में कहा गया है कि हमें इनसे सीखना चाहिए और अपने कार्य को जो है करते रहना चाहिए। बैठे रहने से हम कहीं भी नहीं पहुंच सकते, अपना कार्य पूरा नहीं कर सकते। और अब हम लोग यहाँ पर पांचवा श्लोक देखेंगे। इसमें यह कहा गया है कि काकः कृष्ण पिकः कृष्ण। काकः मतलब कौवा। काकः पहले भी बच्चे पढ़े हैं, तो काकः का अर्थ होता है कौवा।
काकः का अर्थ है कौवा और पिकः का अर्थ है, पिकः का अर्थ है कोयल। तो कौवा और पिकः कोयल, इन दोनों में ये समानता होती है कि दोनों ही काले रंग के होते हैं। और इसमें ये कहा गया है कि काकः कृष्णः, कृष्ण मतलब काला। हम लोग ऊपर इसका अर्थ लिखेंगे, काले वर्ण को कृष्ण कहा जाता है। कृष्ण, कृष्ण का अर्थ है यहाँ पे कृष्ण का अर्थ है काला। तो काकः कृष्णः पिकः कृष्णः, कौवा भी काला है और कोयल भी काली है। को भेद, को भेद का अर्थ है क्या भेद है। को यहाँ पे कह के लिए आया है, को भेद क्या भेद है, यहाँ पे क्या भेद है। को भेद क्या भेद है। पिक काकयो, पिक काकयो का अर्थ है कौवे और कोयल में। काकः कृष्णः, कौवा भी कृष्ण मतलब काला है और पिकः कोयल भी कृष्ण काली है। तो को भेद क्या भेद है, यहाँ पे हम लोग अर्थ किए हैं तो क्या भेद है, इन दोनों में क्या अंतर है। वसंत समय प्राप्ते, वसंत यानी कि वसंत ऋतु का, जिसको स्प्रिंग सीजन कहते हैं, तो वसंत समय, वसंत के आने पर, प्राप्ति मतलब प्राप्त होने पर, काकः काकः पिकः पिकः, कौवा कौवा समझ में आता है और कोयल कोयल पहचान में आती है, क्योंकि जब वसंत ऋतु आती है तो उस समय कोयल कूकना शुरू कर देती है, क्योंकि उस समय आम पर बौर आने लगते हैं और तभी जो है वो कोयल कूकना शुरू करती है। तो कोयल की आवाज़ इतनी मधुर होती है, इतनी मीठी होती है कि बच्चे भी जो छोटे-छोटे होते हैं वो उसकी आवाज़ को जो है वो रिपीट करते हैं, बोलते हैं जैसे जैसे कोयल बोलती है। तो काकः कृष्णा पिकः कृष्णा को भेदः पिक काकयो, कौवा भी कृष्णा मतलब काला है, पिकः कोयल कृष्णा काली है।
को भेद, क्या भेद है? पिक काकयो, कोयल और कौवे में। तो इसमें क्या भेद है, कैसे पता चलेगा? वसंत समय प्राप्ति, वसंत समय प्राप्त होने पर, यानी कि वसंत का समय आने पर। काकः काकः पिकः पिकः, कौवा कौवा समझ में आता है और कोयल कोयल समझ में आती है। तो इस तरह से यहाँ पे ये जितने भी यहाँ पे पांच श्लोक दिए हुए हैं उन सब में ये बहुत अच्छी बात कही गई है कि हमारी पहचान, ये जो अंतिम श्लोक है काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेदः पिक काकयो वसंत समय प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः, तो इसमें जो है वो व्यक्ति की पहचान उसके गुणों से होती है। जब तक कौवा चुप रहेगा और कोयल चुप रहेगी तब तक तो उसे पहचान करना मुश्किल होता है, क्योंकि दोनों का वर्ण जो है, ये संस्कृत में रंग के लिए वर्ण शब्द का प्रयोग करते हैं, रंग के लिए वर्ण शब्द का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ के कृष्णः वर्ण यानी कि काला रंग, तो यहाँ जो है वो वर्ण के लिए, रंग के लिए काकः कौवे का वर्ण कृष्ण काला है और कौवे का और कोयल का दोनों का वर्ण काला है, रंग काला है। तो इन दोनों में क्या अंतर है? लेकिन वसंत समय प्राप्ते, वसंत समय के प्राप्त होने पर काकः काकः, कौवा कौवा दिखता है और कोयल कोयल दिखती है, पिकः पिकः, कोयल कोयल समझ में आती है, क्योंकि कौवे की आवाज़ बहुत ही कर्कश होती है और कोयल की आवाज़ जो है वो मधुर होती है, मीठी होती है। तो व्यक्ति की पहचान उसके अपने अच्छे गुणों से होती है। तो इसीलिए यहाँ पर ऐसा कहा गया है कि एक जैसी चीज़ होने पर भी उसमें जो अच्छाई है, जो गुण है, उससे वो अपनी एक अलग पहचान बनाता है। तो इस प्रकार आज हम लोगों ने इन पांच श्लोकों में, जिसमें पहला था उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथै न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा। तो परिश्रम करने से ही कार्य सफल होता है और सोए हुए शेर के मुंह में खुद हिरन नहीं जाता, उसके लिए शेर को शिकार करना होता है, तभी वो अपना पेट भर पाता है। भले ही वो कितना भी शक्तिशाली हो और उसके अंदर कितना भी बल हो।
और इसी तरह से दूसरे में पढ़े गए पाठ को पुस्तक के अगर हम हम जीवन में सार्थक नहीं करते हैं, अगर हम उसको जीवन में प्रयोग नहीं लाते हैं, तो वो पढ़ा गया पाठ हमारे जीवन में जो सार्थक नहीं है तो उसको पढ़ने का क्या लाभ। तो हमें जो भी अच्छे चीज़ें बताई जाती हैं उसे हमें अपने जीवन में उतारना चाहिए, उसका प्रयोग करना चाहिए और हमें अपना जो है एक अच्छे, हमारे अंदर एक अच्छे इंसान का गुण होना चाहिए। और इसी तरह से तीसरे में कहा गया है कि प्रिय वाक्य प्रदानेन, प्रिय वाक्य प्रदान करने से, बोलने से सर्वे तुष्यन्ति मानवः, सभी मनुष्य प्रसन्न हो जाते हैं। जो लोग अच्छे से बोलते हैं, अच्छे से बात करते हैं, तो उससे सभी लोग प्रसन्न हो जाते हैं। और तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम, तो वैसा ही प्रिय बोलने से वचने का दरिद्रता, ऐसा वचन बोलने में कैसी दरिद्रता, यानी कि कैसा जो है उसमें दीनता, गरीबी, उसमें हमें क्यों कमी करनी है, क्यों दीनहीन बनकर बोलना है। जब भी हम बोलें अच्छे वचन बोलें। और इसी तरह से चौथे में कहा गया है कि चलते हुए जो चींटी है वो सैकड़ों योजन तक चला जाता है, चींटा जो है वो सैकड़ों योजन तक चला जाता है, लेकिन न जाते हुए गरुड़ भी एक कदम आगे नहीं बढ़ पाता है। और पांचवें को हम हम लोगों ने अभी पढ़ा था कि काकः कृष्णा पिकः कृष्णा को भेदः कि पिक काकियो वसंत समय प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। तो बच्चों, आज हम लोगों ने बहुत ही अच्छे अच्छे श्लोकों को पढ़ा, उसका अर्थ बहुत अच्छा था, तो इसे सभी बच्चे अपने से पढ़ने का प्रयास करेंगे और जो भी श्लोक इसमें का अच्छा लगे उसे याद करेंगे। धन्यवाद।